ये है मसाला पापड़ tacos snacks. Hello friends, Shail's kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं शाम की छोटी मोटी भूख के लिए मसाला पापड़ टाकोज़ स्नैक्स की रेसिपी। इसको बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है तो आइए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। मसाला पापड़ टाकोज स्नैक्स बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये दाल वाले मसाला पापड़ लिए हैं। आप प्लेन पापड़ भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने गैस पर मीडियम फ्लेम पर एक तवा चढ़ा दिया है और ये हमारा तवा गर्म हो गया है। उसके बाद मैं इस पापड़ को एक कॉटन के कपड़े से दबा दबा कर इस तरीके से सेक लूँगी। मैं इस तरीके से दोनों तरफ़ से सेक लूँगी जब तक कि इसमें अच्छा सा कलर ना आ जाए। देखिए हमारा ये पापड़ अच्छे से सिक कर तैयार हो गए हैं। और अभी हमारा पापड़ गर्म है तो अभी हम इसी समय इसको एक कॉटन के कपड़े पर रखकर इसको टाको की शेप दे देंगे। देखिए इस तरीके से हम इसे कुछ देर दबा के रखेंगे, ये अपने आप टाको की शेप ले लेगा। देखिए इस तरीके से हमारा ये टाको तैयार हो गया। इसी तरीके से हम सारे पापड़ के टाकोस बनाकर तैयार कर लेंगे। आपको कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है तो आप इसे झटपट बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। खाने में इतना टेस्टी लगता है कि आप इसे एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाना पसंद करेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने अपने सारे टाकोस बनाकर तैयार कर लिए। अब इन मसाला पापड़ टाकोस को और टेस्टी बनाने के लिए हमने यहाँ पर कुछ वेजीज लिए हैं। मैंने ये प्याज, टमाटर, खीरा, हरी मिर्च और हरा धनिया और नींबू लिया है। आप इसके अलावा कोई भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं। और आधा कटोरी मैंने इसमें बारीक सेव ली है। इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। अब सारी वेजिटेबल्स को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। कभी कभी आपका कुछ बनाने का मन नहीं है या अचानक से मेहमान आ जाएँ तो आप इसे तुरंत बनाकर सर्व कर सकते हैं। यह सभी को पसंद आएगा और सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। और बाद में मैंने इसमें गाजर भी ऐड की थी। उसके बाद मैंने आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा चम्मच चाट मसाला ऐड किया है। बाद में मैंने मेयोनीज़ ऐड की है और इनको मिलाकर मैं मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद सबसे लास्ट में मैंने इसमें नींबू का रस ऐड किया है। और उसके बाद हमने जो फिलिंग बनाई है उसको मैं टाकोस के अंदर फिल कर दूँगी और इसी तरीके से मैं अपने सारे टाकोस बनाकर तैयार कर लूँगी। यह बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। और सबसे लास्ट में जो हमने बारीक सेव ली थी उसको मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देती हूँ। देखिए इस तरीके से अगर आपके पास बारीक सेव नहीं है तो आप बीकानेरी भुजिया भी इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं।
और ये हमारे तैयार हैं मसाला पापड़ टाकोज़ स्नैक्स। देखिए कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। इसमें बहुत कम मेहनत लगती है, फटाफट बनकर तैयार हो जाते हैं। आपको जब सर्व करना है तभी इसे बनाएँ और तुरंत सर्व करें, वरना ज़्यादा देर बनाकर रखेंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएँगे। ये देखिए इस तरीके से आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको ये मसाला पापड़ टाकोज़ की रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, अगर मेरा आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।